हेलो दोस्तों, डिफिनिट सक्सेस में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको कोरोना के असर से घर बैठे कैसे तैयारी करने का रूटीन जाने, तो क्या आप बिहार दारोगा mains, enforcement sub inspector, BSSC CGL three, BSSC inter level mains, JPSC, JSSC CGL, छियासठवीं BPSC प्री, बिहार दारोगा प्री जो आने वाली है 2020 में, तो किस तरह तैयारी को है जो कि मजबूत कर रहे हो, वो भी इस लॉकडाउन की स्थिति में, क्योंकि सबसे कठिन जो समय है, क्योंकि आपको 21 दिन का लॉकडाउन है और 14 अप्रैल तक तो आपको सोचना ही नहीं क्योंकि ये लॉकडाउन रहे। तो बहुत सारे सबसे पहले है कोरोना वायरस से संबंधित, उसकी के आधार पर, क्योंकि सारा जो सिस्टम है वो जो कि कोरोना वायरस के चलते जो कि प्रभावित हुआ है। तो सबसे पहले सबके मन में ये प्रश्न आ रहा कि ये क्या कोरोना वायरस 14 अप्रैल के बाद क्या पूरी तरह ख़त्म हो जाएगा और लॉकडाउन ख़त्म होते ही क्या सारी परीक्षाएँ अचानक शुरू हो जाएगी? तो ऐसी बिल्कुल स्थिति नहीं होगी। और जिस तरह से क्योंकि कई लोग चाइना के उदाहरण दे रहे हैं कि वुहान शहर है जो कि खोल दिया गया है एक दूसरे जगह आवागमन, लेकिन ऐसी अगर आप भी समझ रहे हैं तो ऐसी परिस्थितियाँ नहीं, जिस तरह से अमेरिका में है जो कि अस्सी हज़ार से एक लाख तक संक्रमण पहुँच चुका है और ये बढ़ते ही जा रहा है। और इंडिया में जो है आपको धीरे धीरे जांच हो रही है, हालांकि संख्या कम है, उसका कारण बहुत कारण है, हो सकता है जांच भी अभी पूरी नहीं हुई है, जांच चल रही है, तो ये भी हो सकता है, लेकिन आपको संख्या बल है जो कि लगभग आठ सौ साढ़े आठ सौ के आसपास अभी है जो कि पहुँचा हुआ है और संक्रमण में। तो सबसे बड़ी चीज़ तो ये आपको मानना पड़ेगा कि लॉकडाउन की स्थिति एक एज्यूम करना पड़ेगा आपको कि क्या ये लॉकडाउन बढ़ेगी, तो हाँ बढ़ेगी। और ये ये क्या पूरी तरह इसी तरह रहेगी, हो सकता है इसकी कई जगह छूट मिले, लेकिन बढ़ेगी। और सबसे अच्छी जो खबर आ रही है इस कि आपको गर्मी से कहीं ना कहीं है जो कि थोड़ी बहुत, बहुत ज़्यादा तो डब्ल्यू एच ओ ने भी मना किया है कि लेकिन कहीं ना कहीं है जो कि ये देखा गया है कि गर्मी में देशों में भी फैले हैं जहाँ टेम्परेचर काफ़ी हाई है, लेकिन इस प्रक्रिया में धीमी गति से, और भारत में जो कि टेम्परेचर है जो कि थोड़ी सी बढ़ रही है, तो इसका प्रभाव है जो कि पड़, लेकिन सबसे बड़ा चीज़ है लॉकडाउन को जो किया गया भारत सरकार द्वारा, इस सबसे ज़्यादा प्रभाव जो पड़ा है इसी से पड़ा है कि कम से कम कम संख्या वाले, नहीं तो जिस तरह से थर्ड स्टेज आने वाली है या आ गई है तो उसमें काफ़ी तीव्रता से, तो आपको एज्यूम करना। सबसे पहले चर्चा करते हैं इसी के सीरियली बाय बिहार दरोगा मेंस की। तो क्या बहुत सारे लोगों ने पूछा अभी कि क्या छब्बीस अप्रैल को, क्योंकि BPSSC ने अभी तक नोटिफिकेशन नहीं जारी किया कि मैं इसकी परीक्षा लूँगा या एडमिट कार्ड की तो दे दिया गया है कि फर्स्ट वीक अप्रैल में, तो इसीलिए जो कि इस पर जो कि संशय अभी बनी हुई है। लेकिन उम्मीद है, जैसे आप भी समझ सकते हैं कि परीक्षा की डेट बढ़ेगी, क्योंकि अभी हाल फिलहाल किसी भी तरह का इस तरह की भीड़, वो भी बहुत एक्सेस भीड़ होती है, तो उम्मीद है इसकी पूरी संभावना बढ़। और कब तक हो सकती है, देखिए एज्यूम तो करना पड़ेगा, तो कम से कम क्योंकि परीक्षा होनी है, भीड़ भाड़ तुरंत है जो कि इकट्ठा करना है जो कि, तो कम से कम जो है आपको जून में संभावना लगती है कि आपको परीक्षा हो सकती है। तो इसको एज्यूम करके आप टारगेट करें। और प्रैक्टिस सेट भी मेरा चल रहा है, बारहवां सेट बहुत सारे लोगों ने है जो कि व्हाट्सएप पर भी मंगाया, मैंने नंबर दिया तो तो नंबर आप नोट कर सकते हैं इसमें तो eight seven eight nine two zero five two two seven. तो ये मेरा है व्हाट्सएप पर कॉल ना करें क्योंकि मैं परेशान रहता हूँ और कार्य करते रहता हूँ, तो इसीलिए जो कि आप व्हाट्सएप पर जो कि अगर आपको पीडीएफ चाहिए, खासकर बिहार दरोगा मेंस की और और ये जो इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर की है, बारह सेट तक चला गया, तो उसको आप जो कि बना जो लोग बना चुके हैं तो अच्छी बात है, जो लोग नहीं बनाए हैं वो बना सकते हैं, पीडीएफ के सहारे भी बना सकते हैं। तो बिहार दरोगा मेंस की तैयारी कैसे किया जाए घर बैठे अभी इस परिस्थिति में? तो सबसे पहले क्योंकि सेट के किताब भी अगर जो कंटिन्यू सेट बनाते हो ख़त्म हो गए होंगे, तो जो पुराने सेट है जिसमें आपको भले ही सौ में जो कि अस्सी आए हों, सत्तर आए हों, उसको आप फिर से जो कि पुनः है जो कि बनाएं। और ये कठिन कार्य है। मैंने हालांकि ये काम कई बार किया कि मैं जो बनाया हुआ सेट है उसको फिर से दोबारा, क्योंकि उसमें गलतियां जो है आपको चार, अगर एक महीना हो गया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको अंतर मात्र मार्क्स का पाँच पड़ेगा, फिर से वो जो गलतियां होगी तो आप उसको दोबारा भी बना सकते हैं। अगर नए सेट आपका अगर ऑनलाइन उपलब्ध हो रहे, क्योंकि ऑफलाइन तो अभी उपलब्ध होना मुश्किल है, तो ऑनलाइन बोलो तो आप उसको खोजने की तरह और पढ़ते रहें। और सबसे बड़ी चीज़, इस माहौल में पढ़ना बहुत कठिन है, क्योंकि हर समय लगा हुआ रहता है कि जान ही नहीं रहेगी तो फिर पढ़ के मैं परीक्षा देकर, लेकिन ऐसी बात नहीं। अगर आप घर में लॉक हैं, बाहरी लोगों से संपर्क ज़्यादा नहीं है, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं। आप जो सरकार और जो पदाधिकारी जो भी निर्देश देते हैं उसका पालन करते तो आपको कुछ नहीं होने जा रहा है, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। और चाइना में धीरे धीरे ठीक भी हो रहा है और अन्य देशों में हालांकि बढ़ रहा है, लेकिन प्रयास जारी है। तो आप इसको सेट है जो कि कंटिन्यू, चाहे एडुटेरिया से हो, प्लेटफॉर्म से हो या ऑनलाइन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से हो, तो उसकी सेट है जो कि कंप्लीट कर दे। और जिनकी मैथ्स कमज़ोर है वो मैथ पर ज़्यादा, अभी जो सबसे बड़ा चीज़ है, क्योंकि समय जो आपको अगर टारगेट माना जाए बिहार दरोगा मेंस की, तो लगभग दो महीने ही हैं, दो महीने ढाई महीने जो रहे, तो उसको आप जो विषय कमज़ोर है उस पर ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि आपको मौका मिला है कि आप जो कि रहे। जो लोग फंसे हुए, कई लोग हैं जो कि कई जगह फंसे हुए हैं, तो वो भी अगर, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ तो जब तक पेट में भोजन की व्यवस्था में गड़बड़ रहेगी तो फिर, और डर रहेगा तो फिर पढ़ाई तो मुश्किल है, लेकिन घबराए नहीं। और क्योंकि रिजल्ट जो है वो उन्हीं की होनी है जो इस परिस्थिति में भी, अगर उनकी अच्छी परिस्थिति तो उनको लाभ मिलेगा, जिनकी ख़राब परिस्थिति किसी कारणवश फंसे हुए हैं, खाने के लिए दिक्कत है या मकान मालिक रेंट मांग, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, तो वहाँ पर वो लोग परेशान, तो उनको थोड़ी सी नुकसान, लेकिन घबराने की बात नहीं है। ये लॉकडाउन आपको उम्मीद है सरकार भी व्यवस्था धीरे धीरे कर रही है। और इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर की बात करते हैं तो इसकी भी एग्ज़ाम सत्रह मई को है, तो सत्रह मई को अगर बहुत ही अच्छा हो गई तब तो, तो इसकी चांस है जो कि फिफ्टी फिफ्टी मैं कहूँ तो ठीक रहेगा, क्योंकि हो सकता है मे बी अगर परीक्षा ली भी जाती है तो बहुत दो तीन चार सेटिंग में सीटिंग हो सकता है, बढ़ सके, एक सीटिंग में तो मुश्किल है इतनी संख्या में परीक्षा लेना, तो हो सकती है सत्रह मई को हो भी, लेकिन उसकी चांसेज जो है फिफ्टी फिफ्टी में बढ़ने के ही ज़्यादा चांसेज है।
तो उसके लिए क्योंकि उसमें करेंट अफेयर्स भी आपको पढ़ने पड़ेंगे तो जो भी ऑनलाइन सीरीज़ है उसको आप पढ़े, तैयारी करते रहें उसको। उसके बाद B S S C C G L three की जहाँ तक है, क्योंकि अभी लॉकडाउन चलता तो लॉकडाउन के बाद ही है जो कि वैकेंसी निकलने की थोड़ी बहुत उम्मीद है, बहुत ज़्यादा तो उम्मीद नहीं है, लेकिन B S S C C G L की निकलनी चाहिए अप्रैल में। और इसकी परीक्षा है जो कि कम से कम है जो कि आपको जुलाई से पहले नहीं होगी, क्योंकि आपको अप्रैल, मई, जून जून, जुलाई मान लीजिए इसी को टारगेट रखते हुए। इसमें भी मैं डेढ़ सौ प्रश्नों का है जो कि सेट दे रहा हूँ, तीसरा सेट है जो कि डाला हूँ, बहुत सारे लोगों ने बना भी रहे हैं। उसमें मैथ और रीजनिंग में बहुत सबसे बड़ी लापरवाही होती है मैथ और रीजनिंग में, लोग बनाते नहीं, सिर्फ जीएस जीएस पर ध्यान देते हैं। तो आप इस पर है जो कि तैयारी कर BSSC inter level के लिए भी मैं सेट वही उसी में मिला, क्योंकि डेढ़ सौ प्रश्नों का वही लेवल है। और इसमें जो है BSSC inter level mains के लिए भी आपको वही सिलेबस है, पचास जीएस है, पचास में आपको सामान्य गणित और सामान्य विज्ञान हो जाएंगे और पचास में रीजनिंग है जो कि, और इसका भी है जो कि आप सेट प्रैक्टिस जो ऑब्जेक्ट है और जो गलत होता है खासकर उसको जो कि आप कंटिन्यू बनाते रहें और उसको जो कि छेड़छाड़ करें, मतलब उसको खोजें कि क्यों गलत हुआ। उसके बाद जीपीएससी तो क्योंकि वैकेंसी निकली थी फिर रद्द हो गई और उसकी जो संभावनाएं अभी धूमिल हो गई है, तो जो लोग क्योंकि जेपीएससी में चांसेस था कि बाहरी लोग भी भर सकते थे उस उस विज्ञापन के अनुसार, लेकिन अब क्या आएगा डोमिसाइल नीति कारण ये अटक गई है। तो जेपीएससी खासकर जब झारखंड के लोग हैं वो है जो कि तैयारी करते रहे झारखंड, क्योंकि जेएसएससी से उन्होंने ज़रूर भरा होगा, तो जेएसएससी सीजीएल भी इसी डोमिसाइल नीति कारण अभी अधर में लटक गई है और उम्मीद अभी दो तीन महीने तो बिल्कुल नहीं, जब तक पूरी तरह से कोरोना खत्म नहीं तब तक इस पर बिल्कुल ध्यान नहीं, क्योंकि सारे सरकार के ध्यान इसे ख़त्म करने की प्रयास में है, इसे बचाव के तरीके में लगी हुई है। उसके बाद है छियासठवीं BPSC प्री, छियासठवीं BPSC प्री जैसा कि दिया हुआ था कि जून लास्ट में आपको प्री का एग्जाम, तो वहाँ पर संभावना बन रही है कि आपको प्री एग्जाम हो सकती है। हाँ, वैकेंसी जो आनी है अप्रैल में आएगी कि मई में आएगी, ये हो सकती है, हो सकता है अप्रैल में ना आए कर मई के फर्स्ट वीक में आए, लेकिन वैकेंसी है जो कि आपको आ जाएगी 500 से हज़ार सीट के बीच में। और इसकी तैयारी के लिए है जो कि आपको, क्योंकि इस इन सब जो परीक्षाएं जो लिखा हुआ सबसे टफ जो क्वेश्चन रहता है वो भी छियासठ छियासठवीं BPSC प्री में ही रहेगा, तो इसका स्टैंडर्ड लेवल रहेगा। पहले क्या होता था कि रेलवे की जो तैयारी करते उसी लेवल के लगभग क्वेश्चन रहते थे और सेलेक्ट हो जाते, लेकिन अब जो है थोड़ी सी डीपली नहीं पढ़ेंगे, चाहे आर्थिक बिहार के आर्थिक सर्वे हो या स्वतंत्रता संग्राम, तो उनको अब परेशानी होती है और कट ऑफ से काफ़ी दूर रह जाते हैं। तो आपको इसके लिए सेट प्रैक्टिस है जो कि मारना पड़ेगा और कंटिन्यू है जो कि बनाना पड़ेगा इसके लिए भी। और थोड़ा सा इम्तियाज़ अहमद की बुक्स भी बिहार स्पेशल अगर है तो उसको आप थोरो वाले ऑब्जेक्टिव में, ऑब्जेक्टिव में आप पढ़ेंगे भूल जाएंगे, तो उसको आप पढ़ सकते हैं। बिहार दारोगा प्री, तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि क्या ये बिहार दारोगा प्री आ सकती है क्या इसी साल, तो जून जुलाई में संभावना अभी भी बनी हुई है, इसमें कोई डिले नहीं हुआ। ये कोरोना वायरस तत्काल के लिए अब आगे क्या होगा, तो उम्मीद है कि ये ख़त्म हो सकती है।
तो बिहार दरोगा प्री है जो कि आपको जो जो लोग मान लीजिए बिहार दरोगा में इसमें सेलेक्ट नहीं हुए हों और जो लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि नहीं अगला नेक्स्ट, तो आपको जून जुलाई में तो उसके लिए तैयारी है जो कि आप जो सेट में डाल रहा हूँ बारह सेट उसको आप बना सकते हैं, उसकी तैयारी है जो कि कर सकते हैं। और रूटीन की किस तरह पढ़े, तो सबसे बड़ी चीज़ है सारे लोग क्योंकि कहीं घूमने जाना नहीं है ना, तो सारे लोग जो जनरली है जो कि काफ़ी लेट उठते हैं या नींद ही नहीं आती टेंशन से, तो आप सवेरे पढ़ सकते हैं। सवेरे का जो है, सवेरे पढ़ने में सबसे ज़्यादा अच्छी जो चीज़ है वो आप मैथ्स और रीजनिंग को बनाएं, क्योंकि दरोगा मेंस में भी है आपको B S S C C G L three में तो रहेगी ही बहुत रीजनिंग और मैथ सबसे फिफ्टी परसेंट के लगभग रहेगी, inter level mains में भी वही रहेगी और जे एस एस सी में भी मैथ और रीजनिंग रहेगी। छियासठवीं BPSC प्री में मात्र दस रहेगी और बिहार दरोगा प्री में है जो कि आपको फिर है जो कि उसमें मैथ चार या पाँच जो भी रहेंगे रहेंगे ही। तो आप है जो कि इसको सवेरे है जो कि आप मैथ को बनाएं, और जिनका खासकर कमज़ोर मैथ रहता है वो तो बिल्कुल डरते हैं, जिनकी अच्छी मैथ है वो भी नहीं बनाते हैं मैथ और रीजनिंग। ये रीजनिंग तो मैं ज़्यादातर लड़कों से ही सुनता हूँ कि रीजनिंग तो बहुत आसानी है बन जाए, लेकिन यही रीजनिंग है जो कि परीक्षा में धोखा देती है। इसलिए जो प्रैक्टिस करते हैं उनके एक्यूरेट जाते हैं, हंड्रेड परसेंट जाते हैं या नाइन्टी नाइन परसेंट जाते हैं, जो छोड़ कर देते हैं वही अंतर है जो कि रिजल्ट से बाहर कर देता। तो आप सवेरे में मैथ और रीजनिंग को, उसके बाद क्योंकि दिन में आप टेंशन में हैं जो कि आप जीएस पढ़ सकते हैं, लेकिन मैथ और रीजनिंग में आप फंस गए तो फिर आपको गुस्सा आ जाएगा और आप उसे छोड़ देंगे। तो मैथ और रीजनिंग को सवेरे पढ़े, उसके बाद जो बचा समय है, चाहे दोपहर हो चाहे शाम हो चाहे रात हो, तो जीएस पर फोकस करें। और, और एक चीज़ है जिनका जनरली देखा गया है मैथ और रीजनिंग जो भी विषय कमज़ोर हो उसको ज़्यादा ध्यान दे, उसको डाउन कर दे। जैसे किन्हीं का मैथ और रीजनिंग कमज़ोर है तो जीएस को थोड़ा कम देखे, और जिनका है जो कि जीएस काफ़ी, क्योंकि बहुत सारे दिन से तैयारी करते हैं, तो कितने नए लड़के, नए देखिए इसमें मैं एक एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, जो नए लड़के उनका जीके जनरली कमज़ोर रहता है अपेक्षाकृत जो पुराने लड़के हैं, तो वो क्या करते हैं वो जीएस में ध्यान दें, थोड़ा अगर मैथ अच्छा है तो उसको थोड़ा डाउन कर दें, और जो पुराने लड़के हैं उनको जीएस अच्छी रहती तो मैथ पर और रीजनिंग पर ज़्यादा ध्यान दें। तो इस तरह से आप अपनाएंगे और इस भयावह स्थिति में भी आप अगर तैयारी कर रहे हैं और जो कंटिन्यू उन्हीं का रिजल्ट होने की संभावना, क्योंकि ये सारे लड़के इससे प्रभावित है, कुछ न कोई थोड़ी सी कम प्रभावित है, कोई बहुत ज़्यादा ही प्रभावित है, तो ये अंतर है जो कि रिजल्ट में भी दिखेगा, क्योंकि सबको डर है कि पहले जान सुरक्षित रहे उसके बाद ही है जो कि तैयारी की जाए। लेकिन और एक चीज़ और है, BSSC inter level mains की जो सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आ रही है कि क्योंकि पाँच चार से BSSC ने बढ़ाया नहीं है स्पीड पोस्ट और रजिस्ट्री के लिए, और स्पीड और स्पीड पोस्ट भी जाने पर लोग कहते हैं कि नहीं ये तो कुछ जा ही नहीं रहा तो मैं क्यों, लेकिन आपका कर्तव्य है कि आप इसको है जो कि आप डाल दें, उसके कहने पर ना माने, क्योंकि अभी तक BSSC ने बढ़ाई, उम्मीद है बढ़ाने की, लेकिन अभी तक बढ़ाई नहीं है। स्पीड पोस्ट पाँच चार तक जो सुधार करने का था फ्री में, और ये जो ये तो डेट बढ़ाई दिया है पेमेंट स्टेटस फैले और ऑनलाइन आवेदन वाले, तो इसकी जो कि तैयारी करते रहें। और जहाँ तक सेट प्रैक्टिस का सवाल है तो आप बिहार दरोगा मेंस का और इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर और B S S C C G L three और B S S C inter level mains की है जो कि चल रही है, उसको आप कंटिन्यू डेली है जो कि लगभग सवेरे आ जाता है आठ, साढ़े आठ बजे के बीच, आप उसको बना सकते हैं। और R R B N T P C की, तो R R B N T P C की आपको लगभग है जो कि इसको अगर एज्यूम करना, क्योंकि मई तक तो टेंडर ही है, तो अगर बहुत तेज़ हुआ, बहुत सब चीज़ हुआ तो आपको जुलाई से पहले उम्मीद नहीं है। अगर अभी की माना जाए तो अप्रैल मई जून, तो तीन से साढ़े तीन महीने आपको पूरी समय है, तो आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। क्योंकि और इन सब परीक्षाओं से उसमें क्या अंतर, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो निगेटिव रहती है उसमें वन थर्ड रहती है, क्योंकि उसमें क्वेश्चन छोड़ने ही पड़ते हैं। और बाकी सब परीक्षाओं में कि आप कम भी छोड़े या नहीं भी छोड़े तो कोई विशेष अंतर नहीं पड़ता है, लेकिन इसमें आप क्योंकि आपको अंतर पड़ता है और इसकी प्रैक्टिस है जो कि करनी पड़ेगी। तो ये लोग भी है जो कि अपने घर में, क्योंकि और ऐसा नहीं कि जो लोग आर सिर्फ R R B N T P C हैं की जो परीक्षा की उम्मीद लगाए बैठे वो सिर्फ है जो कि आर आर बी और भी अन्य एग्जाम देते हैं, तो उसकी भी तैयारी है जो कि कंटिन्यू करते रहें। और किसी भी प्रकार की आपको परेशानी हो तो व्हाट्सएप नंबर मैंने बताया, उस पर आप संपर्क कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। और मनोबल बिल्कुल नहीं गिराना है, क्योंकि जितनी आप सावधान रहेंगे तो आपको कोरोना से कोई डर नहीं। लेकिन अगर आप असावधानी बरतते हैं, बिल्कुल लापरवाही बरतते हैं कि नहीं ये तो हो ही नहीं सकता, मैं कुछ भी करूँ, किसी से भी संपर्क में रहूँ, तो ऐसी लापरवाही है जो कि नुकसान पहुँचा सकती है। इसलिए आप जो कि घर पर ही रहे, बाहर एकदम अर्जेंट काम हो तभी निकलें। तो इसी के साथ धन्यवाद।